11 करोड़ के बजट में बनी 2017 की ओरिजिनल Vikram Vedha का जब Bollywood में रीमेक हुआ तो बजट था 175 करोड़। डायरेक्टर वही, सिनेमेटोग्राफर वही, ऑलमोस्ट लोकेशन वही दिख रहे हैं, तो फिर बचे हुए एक करोड़ रुपए आखिर लगे कहां? teaser review करेंगे Vikram Vedha. अगर Bollywood फिल्मों के मिनिमम बजट की भी बात करें तो वो 30 करोड़ से नीचे तो इमेजिन भी नहीं किया जा सकता। 30 करोड़ की फिल्म को भी लो बजट फिल्म कहा जाता है, जहां आपको कोई बड़ा स्टार नजर नहीं आएगा। शायद यही रीजन है कि आम सी फिल्में भी यहां आप 60-70 करोड़ से कम में नहीं बनती, जिन्हें रिकवर करना ऑलमोस्ट मुश्किल हो जाता है। वही फिल्में अपना पैसा रिकवर कर पाती है जिसमें कुछ अलग हो, जो लोगों के दिल को टच कर जाए। Vikram Vedha फिल्म का टीजर आ चुका है, जिसमें Bollywood इंडस्ट्री के दो बड़े दिग्गज देखने को मिले हैं। अब दो स्टार्स के आने से तो बजट बढ़ेगा ही, लेकिन यही एकमात्र रीजन नहीं है कि ओरिजिनल Vikram Vedha जो 11 करोड़ में बनी थी, उसी फिल्म की रीमेक को बनाने में 175 करोड़ रुपए कैसे लग गए। इस पर आगे चर्चा चलती रहेगी, लेकिन उससे पहले टीजर के बारे में बात कर लेते हैं। ऋतिक रोशन को एज वेदा देखने के लिए लोग उत्सुक थे। हालांकि सैफ अली खान की फैन फॉलोइंग भी कम नहीं है, लेकिन ओरिजिनल Vikram Vedha में माधवन के किरदार पर विजय सेतुपति का किरदार भारी पड़ गया था और विजय सेतुपति ने फिल्म में एक यादगार किरदार निभा दिया था। तो लोगों में उस कैरेक्टर को ऋतिक रोशन द्वारा कैसे निभाया जाएगा, इसे लेकर उत्सुकता थी। टीजर की शुरुआत सेम वैसे ही होती है जैसे ओरिजिनल Vikram Vedha के टीजर में देखने को मिला था, यानी विक्रम और वेदा का इंटेरोगेशन वाला सीन। आपको बता दूं कि फिल्म तो रीमेक है ही, तो obviously scene to scene original जैसे ही देखने को मिलेंगे, बट यहां टीजर को एडिट करने वाले ने भी टीजर में अपनी कलाकारी दिखाने की जहमत नहीं उठाई। ओरिजिनल Vikram Vedha का टीजर 42 सेकंड का था, लेकिन उसमें यूज हुए 20-25 सारे सीन्स को रीमेक वाले Vikram Vedha के 1 मिनट 42 सेकंड वाले टीजर में यूज किया गया है। ऋतिक रोशन फिल्म में अवधी बोलते दिखाई देते हैं, जो बिहार के कुछ क्षेत्रों में भी बोली जाती है। हालांकि फिल्म में वो कानपुर के निवासी दिखाए गए हैं। उन्होंने इस तरह के एक्सेंट के साथ सुपर थर्टी नाम की पूरी फिल्म ही बना डाली थी, बट सच कहूं तो अपने एक्सेंट से वो ना सुपर थर्टी में इंप्रेस कर पाए थे और ना यहां कर पा रहे हैं। बट एक्टिंग के पॉइंट ऑफ व्यू से वो इस टीजर में एकदम फायर लग रहे हैं। उनकी दाढ़ी और प्रिंटेड कुर्ता उनके गैंगस्टर वाले लुक को और इफेक्टिव बना रहा है। फिल्म रीमेक है तो कंपेयर तो किया ही जाएगा। इस किरदार को विजय सेतुपति ने जबरदस्त निभाया था। जब उन्हें वेदा का किरदार सुनाया गया होगा तब वो या डायरेक्टर मात्र उस कैरेक्टर को इमेजिन ही कर पा रहे होंगे और उसी के बलबूते उन्होंने वेदा के कैरेक्टर को निभाया होगा। लेकिन रीमेक में ऋतिक रोशन के पास उस कैरेक्टर के विजुअल्स थे, जिसके कारण उन्हें वेदा के कैरेक्टर को समझने में काफी आसानी हुई होगी और इतना समय मिला होगा कि वो इसमें अपना कुछ अलग भी डाल सके, और उनकी कोशिश टीजर में दिख भी रही है।
Saif Ali Khan का किरदार उनके सेक्रेड गेम्स वाले किरदार की याद दिलाता है। हालांकि ये वाला किरदार उससे पावरफुल है, जिसे खुद सैफ कितने पावर के साथ निभा पाते हैं ये फिल्म रिलीज होने पर पता चलेगा। टीजर में उनके द्वारा कोई संवाद सुनने को नहीं मिला है। संवाद की बात आई तो एक कहानी सुनाऊं या एक कहानी में अच्छाई और बुराई दोनों होते हैं, लेकिन यहां दोनों बुरे हैं, इस तरह की लाइंस पावरफुल लग रही हैं जिन्हें मनोज मुंतशिर ने लिखा है। खैर, फिल्म के बजट की बात हो रही थी तो आपको बता दें कि ओरिजिनल Vikram Vedha की पूरी शूटिंग इंडिया में ही हुई थी, लेकिन सेम कहानी होने के बाद भी Bollywood की Vikram Vedha इंडिया में शूट नहीं हुई है। दरअसल फिल्म की कहानी यूपी की दिखाई गई है और मैक्सिमम सीन्स कानपुर या लखनऊ के हैं, तो उन्हें वहीं शूट किया जा सकता था, लेकिन ऋतिक रोशन इसके लिए राजी नहीं थे। वो यूपी के इन शहरों में शूट करने में शायद अनकंफर्टेबल महसूस कर रहे होंगे, तो इसलिए उनके लिए अबू धाबी और यूएई में पूरा का पूरा सेट लगाया गया। दरअसल वहां एक सेट लगा हुआ था जिसे टाइगर जिंदा है के लिए लगाया गया था। उसी सेट को रिकंस्ट्रक्ट करके वहां Vikram Vedha की शूटिंग की गई। टाइगर जिंदा है के बाद उस सेट का कुछ साल तक इस्तेमाल नहीं हुआ था, तो अगर यूएई में जाकर 27 दिनों के लिए आप लखनऊ का सेट लगाएंगे तो बजट की तो ऐसी तैसी होगी। बट प्रोड्यूसर्स बेचारे करे भी तो क्या करे, स्टार ने डिमांड कर दिया कि लखनऊ में शूटिंग नहीं करनी तो नहीं करनी। अब फिल्म को अपनी लागत निकालने के लिए 175 करोड़ रुपए कमाने होंगे, प्रॉफिट तो बाद की बात है। ओरिजिनल Vikram Vedha का एक बड़ा प्लस पॉइंट था उसका बैकग्राउंड म्यूजिक। अगर एक फिल्म के साथ उसके बैकग्राउंड म्यूजिक को भी याद रखा जाए तो समझो बीजीएम ने उस फिल्म की कामयाबी में अहम रोल प्ले किया होगा। यहां रीमेक के टीजर में भी वो बीजीएम सुनने को मिलता है। Vikram Vedha बेताल पच्चीसी की कहानी पर आधारित है। उसी कहानी से प्रेरित होकर गायत्री पुष्कर ने मिलकर ये फिल्म लिखी थी और वेधा का रोल भी विजय सेतुपति को माइंड में रखकर ही लिखा था। उनके अनुसार इस किरदार को विजय सेतुपति से बेहतर और कोई नहीं निभा सकता। बाकी पांच साल बाद उन्हें भी ये लगा कि ऋतिक रोशन निभा सकते हैं। एनीवे, सैफ अली खान और ऋतिक रोशन वाले रोल्स के लिए पहले शाहरुख खान और आमिर खान को अप्रोच किया गया था। शाहरुख खान ने तो पहले ही मना कर दिया और आमिर खान ने मुहूर्त के बाद मना कर दिया। इसके बाद फिल्म में एंट्री हुई सैफ अली खान और ऋतिक रोशन की। तो देसी गलियों को फॉरेन में क्रिएट करने से और सैफ और ऋतिक के आने से फिल्म का बजट बढ़ गया। सैफ को जहां फिल्म के लिए 10 करोड़ मिले हैं, वहीं ऋतिक रोशन ने 25 करोड़ चार्ज किए हैं। अब ये दोनों फिल्म से ऑडियंस को कितना इंप्रेस कर पाते हैं, ये फिल्म रिलीज के बाद ही पता चलेगा। Have a nice day.